नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित यादव आपके अपने चैनल Ghar Per Hi Pathsala में दोस्तों स्वागत करता हूं। दोस्तों CRPF paramedical के जो आपके सात सौ नवासी पोस्ट जिसके अंदर निकली थी, जिसकी head constable, constable, ASI, SI rank तक का जिसके अंदर PARAMEDICAL STAFF की सभी वैकेंसी थी, इनके पीएसटी वगैरह हो चुके हैं। जो पहले पिछली बार एग्ज़ाम डेट कितनी थी, इसका दिसंबर में एग्ज़ाम होना था, उससे पहले इसके पीएसटी हो जाने थे, लेकिन फॉर्म ज़्यादा भर जाने के कारण जो इसके पीएसटी लेट हुए हैं, उसके बाद में फिर ये कोरोना महामारी आ गई है। पीएसटी सभी के हो चुके हैं और बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर, मात्रा के अंदर फॉर्म भरे गए हैं। कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है, खासकर जो है कांस्टेबल रैंक की जितनी भी हैं, सफाई कर्मचारी, कुक, वाटर कैरियर, जितने कांस्टेबल रैंक है उसमें बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन है इसके अंदर। तो एक्सपीरियंस जिन ट्रेड में मांग रखा था उनमें कितने नंबर आपको मिलेंगे, ट्रेड टेस्ट के अंदर जुड़ेंगे वो आपके नंबर। ट्रेड टेस्ट केवल आपको क्वालिफाई करना है। तो मैं इस भर्ती का जो है यहाँ पे आपको क्या दिखा देता हूँ, नोटिफिकेशन यहाँ पे मैं इस भर्ती का दिखा देता हूँ। ये मैंने नोटिफिकेशन खोला हुआ है यहाँ पे, ये यहाँ पे पीएसटी वगैरह का दे रखा। अब ये आपका है पीएसटी सभी का जो पहला आपका स्टेप था इस नौकरी की तरफ वो आपने बढ़ा लिया है जॉब की तरफ। अब दूसरा आपका जो है वो आपका स्टेज टू है, जो आपका written exam है। इसके अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने हैं ताकि आपका फाइनल इसके अंदर सिलेक्शन हो जाए। अगर आपने कम नंबर इसने इसके अंदर कम मेहनत की है और आपका बाई लक इसके अंदर क्या हो जाए कि ट्रेड टेस्ट भी आपका क्वालिफाई हो जाता है, लेकिन बाद में आपको धोखा लगेगा क्योंकि जब आपका फाइनल इसका जो मेरिट बनेगी उसमें आप जब रह जाएंगे एक या दो नंबर से। तो मेरी आपसे यही गुजारिश है, अपील है कि अपनी पूरी जी जान लगा दीजिए, अपना सौ परसेंट इसके अंदर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप ये मत सोचिए कि पिछली बार कट ऑफ कितना गया था, अगर मैं सत्तर पिचहत्तर इसमें कर लूँगा तो मैं सेफ हो जाऊँगा, कुछ भी नहीं है। अगर आप अस्सी प्लस भी लाते तब भी आप ये, ये मत सोचिए कि मैं बिल्कुल सेफ हूँ। आप ये ज़्यादा से ज़्यादा नंबर, आप ये सोचिए कि मैं सौ में से कितने कम से कम मेरे नंबर कटे मैं ज़्यादा से ज़्यादा इसके अंदर नंबर लूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं written exam जो होगा आपका सौ नंबर का होगा, एक नंबर का आपका टोटल सौ नंबर का इसके अंदर होगा, दो घंटे के लिए होगा। इसके अंदर आपके दो पार्ट आएंगे सौ नंबर के, पचास नंबर के आपका जीके, रीजनिंग, मैथ और हिंदी आएगा, पचास नंबर का आपका ट्रेड से आएगा। तो जो पचास नंबर है उसके अंदर आपका रीजनिंग से दस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, दस क्वेश्चन रीजनिंग से आएंगे, जनरल जीके के आपके दस क्वेश्चन आएंगे और मैथ के न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के आपके पंद्रह यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे।
तो यानी कि आपको मैथ पे थोड़ा जोर दे सकते हैं आप, क्योंकि पंद्रह नंबर आपके यहाँ पे हैं मैथ में और आपके रीजनिंग में बहुत ही ईजी आपका जो पेपर आता है। पच्चीस में से मेरे हिसाब से तेईस प्लस सबके नंबर इसके अंदर होने चाहिए। फिर आपका आता है इंग्लिश एंड हिंदी कंप्रीहेंशन, इन दोनों में से आप एक कर सकते हैं, पंद्रह नंबर की यहाँ पे आती है। और दोनों मैं बता दूँ स्टैंडर्ड जो है रिटन एग्जाम का वो आपका कांस्टेबल रैंक एंड हेड कांस्टेबल का जो है वो दसवीं और बारहवीं के लेवल पर होगा, और जो एसआई का है वो आपका ग्रेजुएट लेवल के ऊपर होगा। अब आगे आता है कि पचास नंबर जो आपके ट्रेड से आएँगे, तो जि, जिसकी अलग अलग ट्रेड है सभी का जो है अलग आएगा, यानी कि कुक से हैं तो उसका कुक से आएगा, सफाई कर्मचारी हैं तो उनका सफाई कर्मचारी से रिलेटेड ये पचास क्वेश्चन आपके आएँगे। और जो पासिंग है इसके अंदर कितने वाला पास हो जाएगा इसके अंदर, तो इंस्पेक्टर एसआई, एएसआई और हेड कांस्टेबल के अंदर पचास परसेंट यानी कि जनरल वाला, ए डब्ल्यू एस और एक्स सर्विसमैन को सौ में से पचास नंबर क्वालिफाई करनी है, और S C S T O B C वाले को पैंतालीस परसेंट। और कांस्टेबल रैंक के लिए यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पर कि general A W S ex serviceman को पैंतालीस नंबर लाने हैं, इससे कम अगर लाते हैं तो आप एग्जाम के अंदर फेल हो जाएंगे। और एस सी एस टी और ओ बी सी को आपको चालीस नंबर यहाँ पे लाने हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। आपका क्वेश्चन पेपर इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा। नेक्स्ट आगे आता है आपका trade test and screening of document. यहाँ पे इन्होंने दे रखा है, सबसे मेन जो पॉइंट मैं आपका यहाँ पे बता देता हूँ कि इन्होंने क्या दे रखा है कि trade skill test will be held for the post of, यानी कि एसआई स्टाफ नर्स, रेडियोग्राफर और हेड कांस्टेबल जितने भी हैं, नर्सिंग असिस्टेंट है, मिडवाइफ है, जितने भी हैं, तो इन सभी का वहाँ पे लिया जाएगा। और ये मैंडेटरी क्वालिफाई आपको करना है, इसके नंबर आपको यहाँ पे नहीं जुड़ेंगे। कितने नंबर का होगा, बीस नंबर का आपका ट्रेड टेस्ट होगा, ठीक है। तो प्रैक्टिकल टेस्ट में टूल आपको इक्विपमेंट जो जितने भी आपके टूल होंगे, जैसे कुक के अंदर हैं तो आपके कुक से क्या करवा सकते हैं, रोटी बनवा सकते हैं या आपसे वैसे पूछ सकते हैं मसालों वगैरह के नाम, तो उसके आपके कितने नंबर होंगे, दस नंबर वहाँ पे होंगे। नॉलेज अबाउट आपको कितनी आपको नॉलेज है, कोई स्टाफ नर्स हैं तो आपको नर्सिंग से रिलेटेड आपको कितनी नॉलेज है, और पाँच नंबर आपको यहाँ पे मिलेंगे एक्सपीरियंस के, यानी कि मैक्सिमम जो नंबर आपको एक्सपीरियंस के कहाँ मिलेंगे, पाँच नंबर। वर्क एक्सपीरियंस के कब मिलेंगे पाँच नंबर आपका, पाँच साल का। पाँच साल का अगर आपके पास में एक्सपीरियंस है तो पाँच नंबर मिलेंगे। अगर आपके पास में चार साल का है तो चार नंबर, तीन साल का है तो तीन नंबर, और दो साल का है तो दो नंबर। और कम से कम आपके पास में एक्सपीरियंस एक साल का होना चाहिए और आपका एक नंबर यहाँ पे लगेगा।
स्क्रीनिंग ऑफ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जितनी भी आपके पास में है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट एक at the time of skill test, यानी कि जब आपका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा उस समय आपके सभी डॉक्यूमेंट वहाँ पे चेक किए जाएंगे। और इन्होंने खासकर ये दे रखा है नोट वन में कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो है आपका, जो पोस्ट आपकी है inspector dietitian, SI staff nurse, radiographer, head constable, ASI, यानी कि हेड आपकी इंस्पेक्टर लेवल से लेकर के हेड कांस्टेबल की जितनी भी हैं, इन्होंने दे रखा है कि आप जो एक्सपीरियंस बनवाते हैं will be verified, वो वेरीफाइड किया जाएगा। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ पे उन्होंने इसके अंदर क्या, क्या दे रखा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि वो जो है will be verified and it found fake, अगर फेक पा जाता है तो आपकी कैंडिडेट वो जो है रद्द कर दी जाएगी। और कांस्टेबल रैंक पे इन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं दे रखा है। ग्राउंड लेवल पे आपका प्रैक्टिकल टेस्ट होगा। यहाँ पे इन्होंने कांस्टेबल रैंक के लिए दे रखा है कि जितने भी आपके वाटर कैरियर हैं, जितने भी हैं, उनका जो है water carrier, washerman, table boy हैं, उनका सभी का मसालची, कुक, सफाई कर्मचारी, उनका सभी का प्रैक्टिकल जो है ग्राउंड पे लिया जाएगा। और क्वालिफाई आपको कितना करना है तो cut off mark trade test के लिए आपको कितना है इसके अंदर दस नंबर, यानी कि inspector, sub inspector, assistant sub inspector, head constable rank में से बीस में से आपको केवल दस नंबर वाला पास हो जाएगा। General candidate, A W S candidate, O B C और एस टी वाले को, एस टी वाले को और एस सी वाले को नौ नंबर यहाँ पे बीस में से। जो कांस्टेबल रैंक है, फॉर the constable rank, जिसमें आपके सफाई कर्मचारी है, कुक है, उनको बीस में से आठ नंबर लाने होंगे, यानी कि अगर वो आठ नंबर ले आता है तो वो पास हो जाएगा। और ओबीसी और एसटी, एसटी वाले को इसके अंदर सात नंबर यहाँ पे लाने होंगे। तो कंपटीशन सबसे ज़्यादा आपका किसके अंदर है? पहले तो आपका written एग्ज़ाम में आपका क्या गोल होना चाहिए कि सबसे पहले तो आपको written एग्ज़ाम में अच्छे से नंबर लाने हैं। उसके बाद में फिर आपका written एग्जामिनेशन जब आपका अच्छा हो जाता है, आपको ये पता चल जाता है कि मेरे पिचहत्तर से ऊपर या अस्सी से ऊपर नंबर आराम से आ रहे हैं, फिर आपका अगला गोल क्या होना चाहिए, आपका ट्रेड टेस्ट के बारे में होना चाहिए। जो जिस भी ट्रेड से आप वो कर रहे हैं तो उसके बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। और मैं तो अभी से कह रहा हूँ कि जो लॉकडाउन वाली सिचुएशन चल रही है, आपका जैसी ही कोरोना की सिचुएशन वो हो जाएगी, आपकी भर्ती स्टार्ट हो जाएगी, आपके एग्ज़ाम की डेट आ जाएगी। क्योंकि paramedical staff के ये पद हैं, जितनी भी वैकेंसी है paramedical staff की है, और कोरोना महामारी में वैसे ही पैरामेडिकल के पद जो हैं वो खाली चल रहे हैं, उनकी वैसे ही ज़रूरत है स्टाफ की। तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ, जब भी कोरोना की सिचुएशन आ जाएगी, आपकी एग्ज़ाम की डेट तुरंत आ जाएगी और तब आपको मौका भी नहीं मिलेगा। अभी सभी शिक्षण संस्थान बंद हैं तो अपने घर बैठ के आराम से आप तैयारी कर सकते हैं। आपके पास में बुक है, इंटरनेट से पढ़ सकते हैं या किसी चैनल से कहीं से भी आप वहाँ पे पढ़ सकते हैं।
और CRPF के लिए हमने बैच बनाया बनाया हुआ है, जो आपका बैच है उसमें आपके हम मैथ वगैरह करवा रहे हैं, रीजनिंग है, नोट्स भी दे रहे हैं, पीडीएफ भी दे रहे हैं। तो जो भी कैंडिडेट वहाँ पे जुड़ना चाहता है, बैच लेना चाहता है, पेड बैच है, उसकी फ़ीस आपको बता दी जाएगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा मोबाइल नंबर आपको मिल जाएगा और वीडियो के मैं आपको थंबनेल में भी दिखा देता हूँ जो मेरा मोबाइल नंबर है, मैं आपको मोबाइल नंबर दिखा देता हूँ। उस मोबाइल नंबर पर आपको केवल क्या करना है, व्हाट्सअप पर मैसेज करना है कि वो मोबाइल नंबर लगेगा नहीं है आपका। ये वाला मेरा नीचे आप देख रहे हैं इक्यासी अड़सठ छियानवे छियानवे छियालीस वाला मेरा मोबाइल नंबर है। ये व्हाट्सअप पर ही मिलेगा आपको, वैसे कॉल वगैरह ना करें, इसके ऊपर कॉल नहीं लगेगी। तो इसके ऊपर आप केवल व्हाट्सअप पर मैसेज करें कि हमें बैच लेना है और अपनी ट्रेड बताएं, तो आपको फ़ीस बता दी जाएगी। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा। चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, वीडियो अच्छा लगा हो तो। आज के लिए इतना ही दोस्तों।